एक नोटिफिकेशन जो निकल करके आया है वो 28 दिसंबर को निकल के आया है नोटिफिकेशन। वो नोटिफिकेशन आपको कहाँ से दिखेगा, देखिए आपको डायरेक्टली मारवाड़ी कॉलेज के ऑफिशियल वेबसाइट में जाना है। जैसे ही इसमें आते हैं, यहाँ पर जो नोटिफिकेशन दिख रहा है उसको पहले क्लोज क्लोज कीजिएगा। एग्जामिनेशन में आपको जाना है, नहीं तो डायरेक्टली आप देखिए नीचे जैसे स्क्रॉल करते हैं, यहाँ एडमिशन 2021 दिया हुआ है, लेकिन नीचे में आप देखिएगा उसमें फिर आपका सारा डिटेल दिख रहा होगा। लेकिन आपको क्या करना है, देखिए नीचे आप अगर स्लाइड करते हैं तो आपका नीचे आ रहा है department of arts mid sem notice for semester five, semester three और सेमेस्टर वन। वहीं department of commerce mid sem same notice for semester five, three and one ये आपका आया है। लेकिन आपको बता दें इसके का साइंस का जो है अभी नहीं आया, वो भी तुरंत कुछ दिनों में आ जाएगा। तो पहले हम Commerce में देखते हैं। जैसे ही आप Commerce में क्लिक करते हैं आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन आएगा, आप डाउनलोड कीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद में आपको डेट देखेगा, डेट कब कब आपका एग्जामिनेशन होने वाला है। तो दोस्तों ये Commerce का खुल गया। जैसे Commerce का हमने अभी डाउनलोड किया तो यूजी सेमेस्टर फाइव और पीजी सेमेस्टर थ्री के लिए डेट शीट है जो सात को एग्ज़ाम है। दो सिटिंग में आपका एग्जामिनेशन होगी। उसके बाद में आपको बता दें कि आपका जो फर्स्ट सिटिंग का होगा वो आपका होता है सुबह में दस बजे से ग्यारह बजे तक। वहीं सेकेंड सिटिंग होती है डेढ़ बजे से लेकर के अढ़ाई बजे तक, और जिसका ग्यारह बजे स्टार्ट होगा उसका बारह बजे तक, और जिसका अढ़ाई बजे स्टार्ट होगा उसका साढ़े तीन बजे तक। आपको बता दें उसके बाद में ये मतलब कि हर पेपर आपका एक घंटा का होगा। ये आपका मिड सेमेस्टर का है, सिर्फ इसमें ऑनर्स पेपर की ही एग्जामिनेशन होती है। वहीं बता दें आठ को आपका बैचलर ऑफ Commerce का है, जो आपका ये सेमेस्टर फाइव यूजी और पीजी सेमेस्टर थ्री का ही है। और आपको बता दें यूजी सेमेस्टर थ्री का एग्जामिनेशन दस ग्यारह को है। वहीं यूजी सेमेस्टर वन में जो स्टूडेंट है जो इस बार अगर एडमिशन लिए हैं उनका जो है उन्नीस को एग्ज़ाम है। तो आपको देख लीजिए, अगर किसी तरह का दिक्कत होती है तो अपना एचओडी से कोऑर्डिनेट करेंगे, इसमें डायरेक्टली यही बताया गया है। चलिए आपको आप ये Commerce का था, हम आर्ट्स का देख लेते हैं। जैसे ही आर्ट्स पे आते हैं, आर्ट्स में आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन जैसे मिलता है, जैसे ही आप डाउनलोड कीजिएगा, डाउनलोड करने के बाद में आपका आ, आप उसको फिर ओपन करके देखिए कि आपका डिटेल फिर आपको कहाँ मिल रहा है, ठीक है। चलिए देखिए आर्ट्स का जो है खुल गया, अभी मैंने खोल रहा था। चलिए ठीक है, आप यहाँ पे देखिए सात को आपका एग्जाम दिया गया है, UG semester five PG semester three का जो है सात को है और आठ को है और दस को एग्जामिनेशन, दस ग्यारह को है। ये डिस्ट्रीब्यूट करके दिया गया है। अपना आप पेपर देख लीजिएगा कब कब आपका एग्जामिनेशन है, उसके अकॉर्डिंगली हम इसलिए आपको ऑफिशियल वेबसाइट से बताएँ ताकि आपको क्लियरली पेपर आप देख सकते हैं वहाँ से डाउनलोड करके। वहीं बता दें सेमेस्टर थ्री यूजी का जो है, यूजी का बारह और सत्रह को एग्जामिनेशन है। वहीं यूजी सेमेस्टर वन जो नए स्टूडेंट आए हैं उसका है अट्ठारह को एग्जामिनेशन है। आपको बता दें जो नए स्टूडेंट हैं उनको बता दें सिर्फ अभी आपका जो एग्जामिनेशन होने वाला है वो आपका सिर्फ ऑनर्स पेपर का होगा। जो आपका कोर पेपर है सिर्फ उसी का होगा। ऑनर्स पेपर जो आपका मेन पेपर है, सब्सिडरी का भी नहीं होगा, जनरल पेपर का भी नहीं होगा। आपको बता दें ये जितने भी एग्जामिनेशन हैं सब में आपका एक घंटा का टाइम दिया जाता है। और अगर आगे किसी भी तरह का फर्दर फर्दर किसी भी तरह का दिक्कत होती है तो आप एचओडी हो गया आपका या टीचर हो गया, उनसे आप कंसल्ट करेंगे। अगर दिक्कत होती है कमेंट करके बताइए, मैं जहाँ तक होगा आपका हेल्प करने की कोशिश करूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद।